हेलो एवरीवन तो आज हम बनाने जा रहे हैं बिना ब्रेड के सैंडविच। तो इसके लिए हम तीन आलू लिए हैं, मीडियम साइज़ से थोड़ा बड़ा है तो इसको ग्रेटर से जो बड़ी वाली आँख होती है उसी से हम इसको ग्रेट कर लेते हैं। पूरा ही अच्छी तरह ग्रेट कर लेंगे। उसके बाद इसको साफ पानी से अच्छी तरह धो लेंगे जब तक इसका पानी पूरी तरीके से वाइट ना हो जाए। कम से कम चार पानी से इसको धोएंगे। देखिए बिल्कुल ऐसे ही पानी वाइट हो जाएगा तो इसका पूरा पानी निचोड़ के अलग प्लेट में रख लेंगे। साथ ही इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच Cornstarch और नमक। उसके बाद इस एक पैन रखते हैं कढ़ाई पे, उस पर हम घी से ग्रीस कर लेते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर बटर से भी ग्रीस कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे घी लगाया और ये बहुत ही कम घी में ये बन के तैयार हो जाता है सैंडविच। तो इसके ऊपर बस जो हम आलू है उसको पूरा इसके ऊपर रख करके और इसके किनारे को दबा के फिर पूरा ही इसको हम अच्छी तरह दबा देते हैं। हम यहाँ पे कटोरी से दबा रहे हैं, आप किसी चीज़ से भी दबा सकते हैं, बस वो भारी हो। फिर इसमें फिलिंग के लिए हम यहाँ पे एक गाजर, एक शिमला मिर्च, एक प्याज और एक टमाटर को छोटा छोटा चॉप कर लिया है। साथ ही यहाँ पे हम कॉर्न लिए, कॉर्न उबला हुआ है हमारा। साथ ही धनिया डाल रहे हैं हम इसमें और चीज़ इसमें लेंगे। हम इसमें Mojrella cheese और स्लाइस वाला चीज़ दोनों ही लिए हैं। आप चीज़ कम ज़्यादा कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पे थोड़ा कम ली हूँ, आप और भी ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही हम यहाँ पे Organo लिए हैं, Chillyflex लिए हैं, स्वादानुसार नमक लिए हैं और इसको मिक्स कर देते हैं। यहाँ पे आप और भी चटपटा इसको बना सकते हैं, जैसे चाट मसाला, काली मिर्च वगैरह डाल सकते हैं, पर हम बहुत सिंपल में बना रहे हैं, आप चाहें तो डाल सकते हैं। देखिए अभी एक साइड पलट पक गया है तो इसको हम पलट देते हैं। अच्छा कलर आने तक एक साइड एक साइड पकने में मुश्किल से आठ से दस मिनट लगेगा। धीमी आंच पे ही इसको पकाना है। फिर हम यहाँ पे Tomato sauce लगाते हैं, उसके ऊपर ये फिलिंग हम रख देते हैं। आप चाहें तो यहाँ पे हरी चटनी भी लगा सकते हैं, शेजवान सॉस भी लगा सकते हैं। इसको बाद इसको हम फोल्ड करके और फिर थोड़ी देर के लिए इसको धीमी आंच पे ही पका लेंगे। अलट पलट के दोनों साइड अच्छा कलर आने तक इसको हम पका लेंगे। तो ये देखिए हमारा ये बिना ब्रेड का सैंडविच बनके तैयार है और ये दोस्तों बहुत ही टेस्टी बनके तैयार हुआ था और बहुत ही हेल्थी है। आप इसको बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। बहुत ही झटपट बन जाता है। सारे सामान हम हमारे घर में ही अवेलेबल होते हैं और ये बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। ये सुबह के नाश्ते में, शाम के नाश्ते में कभी भी बना सकते हैं। बच्चे जिद करते हैं, हमारे घर में हर समय तो ब्रेड नहीं अवेलेबल होता है, पर आलू तो सभी के घर में जा मिल ही जाता है। तो बस ये आप झटपट बनाइए और बच्चों को खिलाइए। recipe अच्छी लगी हो तो।